सुप्रभात बच्चों, आज की तासिका में हम देखेंगे हमारा जो दिशाएँ लेसन है उसके सवाल जवाब, ठीक है? तो सभी बच्चे अपनी अपनी जो हिंदी की किताबें हैं वो ऊपर निकाल कर रखें और मेरे साथ ही आप क्या करेंगे, इस लेसन के जो सवाल जवाब है वो देखेंगे, ठीक है? और अभी लिखेंगे। उसके पहले, सबसे पहले मैं पढ़ती हूँ, पहला हमारा जो सवाल है वो है सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। उसमें से पहला सवाल है, दिशाएँ कितनी होती है? दिशाएँ कितनी होती है? तो यहाँ के ऑप्शन है, उस क्वेश्चन के ऑप्शन है तीन, चार, दो। तो उसमें से सही ऑप्शन जो है वो मैंने यहाँ पर लिखा है। दिशाएँ कितनी होती है बच्चों? दिशाएँ चार होती है। तो चार के आगे आपको क्या करना है, सही का चिन्ह लगाना है। उसके बाद देखेंगे अगला हमारा जो सवाल है वो है, सूरज किस दिशा से निकलता है? सूरज किस दिशा से निकलता है? तो यहाँ पर उसके ऑप्शन दिए हैं पूरब, पश्चिम, दक्षिण। तो आपको उसकी जो सूरज उगने की जो दिशा है वो कौन सी है बच्चों? वो है पूर्व, यानी पूरब। तो पूरब के आगे आपको क्या करना है, सही का चिन्ह लगाना है। उसके बाद देखेंगे अगला हमारा जो सवाल है वो है, सूरज किस दिशा में छिपता है? सूरज किस दिशा में छिपता है? उत्तर, पश्चिम, दक्षिण। तो सूरज पश्चिम दिशा में छिपता है। देखिए पूरब दिशा में वो उगता है और पश्चिम में जाके वो छिपता है। तो यहाँ का राइट ऑप्शन है वो पश्चिम। ओके, उसके बाद देखेंगे अगला हमारा जो सवाल है वो है, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो यहाँ पर कुछ यहाँ पर सवाल पूछे गए हैं और ये आपको लिखना है। तो उसमें से पहला सवाल मैं पढ़ती हूँ बच्चों, ध्यान से सुनिए। यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो गए तो हमारे सामने कौन सी दिशा होगी? तो देखिए सूरज कहाँ से उगता है? पूर्व दिशा से उगता है, यानी पूरब की दिशा, पूरब दिशा से उगता है। तो यदि हम क्या करते हैं, सवेरे उठकर सूरज की ओर मुंह करके खड़ा हो गए तो हमारे सामने जो दिशा होगी वो होगी पूर्व, यानी पूरब। ओके, उसके बाद दूसरा सवाल, यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो हमारे पीठ के पीछे कौन सी दिशा होगी? वो होगी पश्चिम दिशा। कौन सी होगी? पश्चिम दिशा। ओके, उसके बाद देखेंगे अगला सवाल, यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो हमारे दाएँ कौन सी दिशा होगी? वो होगी दक्षिण। कौन सी दिशा होगी? दक्षिण। उसके बाद अगला सवाल, यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो हमारे बाएं हाथ की ओर कौन सी दिशा होगी? वो होगी उत्तर। तो बच्चों, बहुत ही आसान, और अगर आपको ये समझ में आया तो बहुत ही आसान है। अगर आपको ये जो क्वेश्चन है वो समझ में नहीं आए तो बहुत ही टफ है। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, ध्यान से इसके जो सवाल जवाब है वो आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आने चाहिए और अच्छे से आपको ये समझने चाहिए, तभी आप इसको अच्छे से लिख सकते हैं, सही आंसर उसका लिख सकते हैं। उसके बाद दिशाओं के नाम लिखिए, वो लिखना है आपको। यहाँ पर पूरब की जगह पूर्व लिखेंगे तो चलेगा, पूरब लिखेंगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। पूरब, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर, ये है दिशाओं के नाम। दिशाएं कितनी होती है? चार होती है, और वो कौन कौन सी होती है? पूरब, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर। तो इस प्रकार आपको क्या करना है, ये जो सवाल है वो सुलझाना है बच्चों, ध्यान से इसे देखिए। फिर से एक बार हम क्या करते हैं, इसे देखते हैं। यदि हम सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो हमारे सामने कौन सी दिशा होगी? वो होगी पूर्व, क्योंकि सूरज पूर्व दिशा में उगता है। उसके बाद यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो पीठ के पीछे कौन सी दिशा होगी? वो होगी पश्चिम, क्योंकि सूरज पश्चिम में जाके डूबता है या छिपता है। उसके बाद देखेंगे अगला सवाल, यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो गए तो हमारे दाएं हाथ की ओर मीन्स राइट हैंड की ओर कौन सी दिशा होगी? वो होगी दक्षिण। ओके, उसके बाद देखेंगे अगला सवाल, यदि हम सवेरे सूरज की ओर मुंह करके खड़े हो तो हमारे बाएं यानी लेफ्ट हैंड की तरफ कौन सी दिशा होगी? तो वो होगी उत्तर दिशा। और अगला सवाल, अंतिम सवाल, दिशाओं के नाम लिखिए, पूरब, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर। तो इस प्रकार बच्चों ये जो सवाल है वो आपको अच्छे से सुलझाना है, इसे ध्यान में रखना है। अगर हम पूरब की सुबह सुबह पूरब की ओर सूरज की तरफ मुंह करके खड़े हो गए तो होगी वो पूरब दिशा। पश्चिम जो सुबह सुबह हम अगर सूरज की ओर मुंह करके खड़े होंगे और हमारे पीठ के पीछे की दिशा होगी पश्चिम, राइट हैंड की तरफ की होगी दक्षिण और लेफ्ट हैंड की तरफ की होगी उत्तर। और दिशाएं कितनी होती है? पूरब, पश्चिम, दक्षिण, उत्तर, ये चार दिशाएं होती है। ओके, उसके बाद देखेंगे अगले हमारा जो सवाल है वो।
कविता की पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर जो दिशाओं का ज्ञान कराने वाली जो कविता यहाँ पर अध्यापक जी ने बच्चों को बताई है, यही यहाँ पर आपको लिखनी है और इसीलिए वो कविता आपको अच्छे से याद रखनी बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद पहला उसमें से देखिए पंक्ति कौन सी है, पूरब डॉट डॉट उत्तर डॉट डॉट। तो यहाँ पर पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, ओके। उसके बाद होती डॉट डॉट दिशाएं, होती चार दिशाएं, ओके। उसके बाद देखिए ध्यान से जो दूसरा है, सूरज डॉट डॉट में उगता है, डॉट डॉट में छिप जाता है। तो सूरज पूरब में उगता है और पश्चिम में जाके छिप जाता है। तो पहले लिखेंगे पूरब, दूसरे, दूसरी बार लिखेंगे, दूसरी लाइन में लिखेंगे पश्चिम। उसके बाद जो ग नंबर का क्वेश्चन है वो है उत्तर दक्षिण का भी यह हमको डॉट डॉट कराता है, हमको ज्ञान कराता है। उत्तर दक्षिण का भी यह हमको ज्ञान कराता है। तो इस प्रकार बच्चों आपको ये जो सवाल है वो सुलझाने हैं और अच्छे से याद रखने हैं। इसीलिए जो कविता यहाँ पर अध्यापक जी ने बताई थी, मैंने पिछले वीडियो में आपको दिखाया था, वो कविता आपको अच्छे से याद रखनी है और उस अगर वो कविता आप अच्छे से याद रखेंगे तो ही ये सवाल आपको सुलझाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर से एक बार देखते हैं ये कविता। पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण होती चार दिशाएं, सूरज पूरब में उगता है पश्चिम में छिप जाता है, उत्तर का उत्तर दक्षिण का भी यह हमको ज्ञान कराता है, ज्ञान, ज्ञान नहीं ज्ञान कराता है। तो इस प्रकार आपको ये सवाल जवाब सुलझाने हैं। इसके बाद देखेंगे हम इसी लेसन के नीचे जो व्याकरण का भाग है वो। तो देखिए यहाँ पर शब्दों को उल्टा पुल्टा करके लिखा है, लिखा है। आप इसे क्या करेंगे, यहाँ पर जो सीधा शब्द है वो बनाएंगे। यहाँ पर शब्द उल्टा दिया है, यानी जंबल वर्ड्स हम इंग्लिश में उसे कहते हैं, यहाँ पर दिए हैं। तो इससे हमें क्या करना है, सीधा उसे करके लिखना है। तो जैसे नीची, यहाँ पर देखा है चीनी, ओके, इसी तरह से ये शब्द है। बस यहाँ का एक शब्द गलत है, मैं आपको बताती हूँ। पहला है रखी, तो खीर, ये शब्द ऐसा बन जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नाक शब्द दिया है और यहाँ पर क्या होना चाहिए था, देखिए न का ऐसा शब्द होना चाहिए। यहाँ पर गलती से थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, गलती हो गई यहाँ पर, तो यहाँ पर कान ऐसा शब्द लिखना है, तो न का कान। उसके बाद लाज, तो ये होगा जला, ओके, इसका उल्टा करके लिखेंगे तो ऐसे होगा। बस, तो ये होगा सब। उसके बाद मार, रमा, देखिए अगला क ब ब क द या याद। तो यही शब्द उल्टे करके, इसका भी मीनिंग है और इसका भी मीनिंग है, यही शब्द उल्टे करके लिखेंगे तो आपको क्या करना है, इसका नया शब्द बनता है। इससे से इसको अगर उल्टा पुल्टा करके लिखेंगे तो ये नए शब्द बन जाते हैं। पहला देखिए चीनी, दूसरा खीर, तीसरा कान, चौथा जला, चौथा पांचवा है सब, छठा जो है वो है रमा, सातवां है बक और आठवां है याद। तो इसी तरह से इन शब्दों को उल्टा पुल्टा करके नया यहाँ पर शब्द हमने बना दिया है। ऐसे ही बहुत सारे शब्द है, वो क्या करेंगे, अगर उल्टा पुल्टा उसे लिखेंगे तो उससे एक नया शब्द बनता है। और ऐसे बहुत सारे शब्द है हमारे लेसन में है। हमारे जो अभी तक जो पढ़ाई हुई है हिंदी सब्जेक्ट की, उसमें बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनको हम उल्टा पुल्टा करके अगर लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, उससे एक नया शब्द बन जाएगा। तो इसीलिए इनकी अच्छे से पढ़ाई करें, ध्यान में इसे रखें। बस इसको आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है और उससे संबंधित जो शब्द आता है उसे ठीक से यहाँ पर लिखना है। ओके, तो बच्चों इसके साथ ही हमारा ये जो लेसन है, बीसवा लेसन है ट्वेंटी नंबर का, वो ख़त्म हो जाता है और उसके जो नीचे दिया गया है वो जो ग्रामर का भाग है वो भी ख़त्म हो जाता है। तो सभी बच्चे अच्छे से इसकी पढ़ाई करें, ध्यान में रखें और जब भी आपको पूछा जाए एक्टिविटी के थ्रू आप इसका जवाब दें। ठीक है, तो इसी के साथ मैं बच्चों आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।